पोहे से बांगलादेशियों का नाता जोडने वाले भाजवा के राश्वी महासचीव कैलाश विजवर्गियों को लगता है कि इंदोर शेहर में पित्र दोश है इसी भज़त से इंदोर का विकास नहीं हो पा रहा है शेहर पर चाय संकट को हरने के लिए उन्होंने पित्र परवत पर हनुमान प्रतिमागी स्थापना कराई है बीजवी महासचीव कैलाश विजवर्गियों कभी पोहे खाने वालों को बांगलादेशी बता रहे हैं तो कभी मदर्सों में हनुमान चालिसा पढ़ाने की बात कह रहे हैं अब इंदौर को लेकर उनका एक बयान सामने आया है उन्होंने इंदौर शहर में पित्र दोश बताया है विजवर्गिय का कहना है कि इंदौर में पित्र दोश होनी की वज़़ से यहां का विकास रुका हुआ है वो कहते हैं दोशदूर करने के लिए पित्र परवत पर हनुमान जी की प्रतिमा की स्थापना की है अब इसकी प्राण प्रतिष्ठा के बाद इंदोर का नाम विश्व के नक्षे पर आ जाएगा केलाश विजवरगी ने इन दोर में आईफा अवार्ड के आयोजन पर भी राज्य सरकार पर तंज कस्ते हुए कहा कि युवाओं का ध्यान बाटने के लिए कमलनाथ सरकार ये आयोजन कर रही है सरकार बेरोजगारी भत्ता नहीं दे पाई इसलिए युवाओं में आक्रोश है युवाओं को बहलाने के लिए इस तरह के समाहरों किये जा रहे हैं ऐसे आयोजन का प्रदेश के विकास में कोई महत्व नहीं होगा लेकिन हां कमलनाथ की मार्केटिंग जरूर हो जाएगी विजवरगी ने कॉंग्रेस नीता राहुल गांधी के पुलवामा अटैक पर दागे गए सवालों पर कहा कि कुछ विशे ऐसे रहते हैं जिन पर राजनीती नहीं करना चाहिए राहुल गांधी नादान है मैं नादान नहीं हूँ कि उनके हर प्रिश्न का जवाब दू कॉंग्रेस महासची जोतिरादित्य सिंध्या के वचन पत्र में किये वादे पूरे करने के बयान पर क्यलाच विजवरगी ने कहा कि सरकार को अपने घोशना पत्र में किये वादों को पूरा करना चाहिए उन्होंने कहा कि सिंध्या के सहसिक बोल का मैं सम्मान करता हूँ पीकमगर जिले में जोतिरादित्य सिंध्या ने कहा था कि यदि जन्ता परेशान हुई तो वो तलबार और ढाल की तरह उनके साथ खड़ी रहेंगे मही कैलाश विजेवर्गिये के बयान पर निशाना साधते हुए कॉंग्रिस नेदा शोभा ओजा ने कहा कि विजेवर्गिये किस पित्र दोश की बात कर रहे हैं ये समझ से परे है केलाश विजेवरगी ने इन दौर के पित्र परवत पर भगवान हनुमान की अश्ट धादु की मूर्ति के स्थापना कराई है इसकी प्राण प्रतिष्ठा 22 तारिक सी होगी देशभर के सादू संत इस समेलन में शिर्कत करेंगे और तीन मार्श तक ही आयोजन चलेगा